गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट्स टूडेज वी विल स्टार्ट चैप्टर थ्री इन इवियस सेंस ओर्गन्स हम आज लेशन ट्री की एक्सरसाइज शुरू करेंगे जो हमने प्रिवेश वीडियो में चैप्टर पढ़ा था सेंस ओर्गन्स यानि कि ग्यानेंद्रिया किस तरह से हमारी ग्यानेंद्रिया हमारी लिए आवेशक है और वह हमारी किस तरह हेल्प करती है तो आज हम उसके multiple choice question से exercise शुरू करेंगे multiple choice question में is empty question जिसमें हमें चार option दिये जाते हैं और सही option में हम टिक लगाते हैं और इसका answer होता है वो सही option first है we smell with our हम सुंगते हैं हम किसके द्वारा सुंगते हैं nose, ear, eyes, skin तो correct answer होगा nose हम नाप के द्वारा सुंगते हैं next we test with our हम चकते हैं यानि कि स्वाद करते हैं किसके द्वारा tongue, eyes, nose, skin हम किस से चकते हैं tongue यानि कि जिबान से tongue हम कोई भी जिटेस्ट करते हैं हम tongue से करते हैं we feel with our हम feel करते हैं यानि कि महसूस करते हैं किस से करते हैं eyes, nose, ear, skin तो हम किस से feel करते हैं skin से eyes से हम देखते हैं ear से हम सुनते हैं nose से हम सुंते हैं and skin से हम feel करते हैं we hear with our हम सुनते हैं किसके द्वारा सुनते हैं ear, eyes, nose, skin ear correct answer is ear हम अपने कान के द्वारा सुनते हैं एक बार फिट से revise करेंगे we smell with our हम अपने नाग के द्वारा स्मेल करते हैं we test with our हम tongue से test करते हैं जिबान से we feel with our हम अपने skin से feel करते हैं and we hear with our हम अपने कान से सुनते हैं अब next हम fill in the blanks start करेंगे next है हमारा fill in the blanks यह अहाँ पर आपको option दिये हुए है यह option आपको यहाँ पर जो blank है वहाँ पर fill करने है our first our body has sense organs हमारे शरीर के कितने sense organs है तो कितने eyelids, friend, touch, eyes five इसमें से यहाँ पर आएगा five our body has five sense organs पता है आपको five कौन कौन से होते हैं we see with our see with देखना हम देखते हैं किसके द्वारा देखते हैं eyelids, friend, touch, eyes five तो इसमें आजाएगा eyes हम अपनी आँखों के द्वारा देखते हैं we with our skin हम अपने skin के द्वारा क्या करते हैं eyelids, friend, touch, eyes five तो इसमें आजाएगा touch हम अपनी skin के द्वारा touch करते हैं किसी को भी छूते हैं the skin on our is the thinnest हमारी skin पतली होती है कौन से होती है? eyelids, आखों के जो उपर वारी जो skin होती है बहुत पतली होती है eyelids eyelids our five organs are like our best इसमें आजाएगा friend हमारे जो five sense organs है वह हमारे एक दोस्त की तरह होते है वह हमारी help करते हैं तो हमारे दोस्त के जैसे होते है इसमें आजाएगा friends यह fill in the blanks हमारा complete हुए अब हम next करेंगे true and false true and false means जब हम यह sentence है अगर यह हमारा sentence सही है तो हम इसके आगे true की true है यानि की सही है तो हम इसके आगे t लिखेंगे true का t लिखेंगे और false means गलत तो false का f लिखेंगे first is our hands are also sense organs क्या हमारे हाथ भी हमारे sense organs से ग्यानेंद्रिया है no हमारे हाथ sense organs नहीं है तो हम f लिखेंगे sense organs कौन कौन से है हमारे eyes, nose, ear, skin and tongue तो यह wrong है तो यहाँ पर हम false का f लिखेंगे second last next is we test with our tongue tongue means jeep क्या हम अपनी jeep से test करते है तो true हम अपनी jeep से ही test करते है हम कुछ भी खाते है तो हमें jeep से दारा ही पता चलता है कि यह चीज मीठी है, खटी है, या तीखी है तो यह true आएगा true का हम लिखेंगे tea next is we smell with our eyes क्या हम अपनी eyes के द्वारा smell करते है हम अपनी आखों से सुंगते है तो wrong eyes से हम क्या करते है देखते है यह f आ जाएगा false we feel and touch things with our skin हम अपनी skin यानि कि तवचा के द्वारा कोई भी चीज छूते है और feel करते है तो यह true हो जाएगा हम कोई भी चीज किसी भी चीज को इसके द्वारा छूते है और हम इसी से feel होता है कोई भी घरम चीज या ठंडे होने का ठंडी चीज हमें इसी के द्वारा feel होती है skin के द्वारा तो यह true इसमें आजाएगा यह सही है इस तरह से हमने इस chapter में sense organs पड़े और यह हमारा chapter यहीं finish होता है आपको यह exercise बुक में ही करनी है next video में हम इस lesson के question answer करेंगे thank you